आज से हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं इस सीरीज में हम लोग स्टार्टिंग से समझेंगे इसमें हम लोग सॉफ़वेर के बारे में पढ़ेंगे और ये पूरा सीरीज हम लोग पूरा basics इसके बारे हम लोग detail में discussion करेंगे कि आखे tally prime क्या है क्यों use होता है, कौन use करता है, कैसे use होता है तो इसके बारे हम पूरा हम लोग detailed में discussion करेंगे और फिर क्या है कि जो भी जितना भी topics होता है basics जो भी है, वो पूरा हम लोग एक एक video में clear करते जाएंगे यह जो भी series maintain होगा, अगर इसको आप online किसी से purchase करिएगा तो you will have to pay approximately 1500 for this course बट आपको इस channel पर क्या है, पूरा free में आपको पूरा का यह tally prime का जो videos है वो basics जो भी requirement है, सारा आपको free में मिलेगा तो चली हम लोग देखते हैं क्या कि tally prime क्या है, इसका introduction देखते हैं सबसे पहले तो बुलता है क्या है कि tally जो है, वो क्या है, financial accounting का software है क्या है यह, financial accounting का software है design by कौन design किया है, तो tally solution, tally solution private limited company है वो design किया है, यह basically किस firm में काम आता है तो यह जो small और medium businesses होते है न, उसके लिए यह basically काम आता है इसका जो usage है, यह over 2 million users है, पुरा in 90 countries में मतलब कि इंडिया में भी, इंडिया के अलावा 19 countries में इसका usage है जो लगभग 2 million लोग use कर रहे है, ठीक है यह जो है latest version है, tally prime क्या है latest version है इससे पहले क्या था, tally erp 9 था, उससे पहले भी tally 9 था तो क्या है, जैसे कि facebook update होता है, whatsapp update होते रहता है तो उसी तरह यह tally भी update हो रहा है और एक नए दौर में नए तरीका से आपके सामने यह represent कर रहा है तो इस तरह से यह है, तो क्या है यहां पर कि हम लोग का यह पूरा financial accounting होता है, उसका पूरा software है, पहले क्या होता था financial accounting का module होता था उसको हम लोग copy में लिखते थे profit loss copy में बनाते थे, सब अलग अलग sales register परचे रजिस्टर इस तरह से लेकिन जब डिजिटल इंडिया या तो फिर जो ऑनलाइन का दौर है, सौफ़वेर का computer का एर आया है तो यहां पर क्या हो गया कि computer में सारा चीज हम लोग entry करने लगे जो कि registers वेगरा हट copies से हटके कहां आगया आपका computer में आगया तो computer तो directly आपका जाने के नहीं तो उसके लिए specially software बनाए गया था tally जो day by day यह update होते जा रहा है और basically बहुत major updates नहीं है basically जो work इसका working style है वो same है लेकिन जो इसका softness है वो बढ़ाते जा रहा है तो basically क्या है तो यह financial accounting है आप यहां पर क्या कर सकते है आप financial finance manage कर सकते हैं आप यहां से stock manage कर सकते हैं यहां पर payroll manage कर सकते हैं यह software से आप यहां पर within a click आप अपना सारा report generate कर सकते हैं आप अपना सारा report देख सकते हैं profit loss balance sheet अगर day to day transaction आपका सही हो रहा है तो with the help of tally prime आप यहां पर पूरा चीज देख लेंगे तो यह basic introduction था tally prime का अब हम लोग देखते कि आगे जो आने वाला series है इसमें कौन कौन सा topic cover करेंगे इसमें बेशिकली हम लोग क्या है कि five modules cover की है यही five modules अगर आप उनलाइन जाहिएगा तो आपको फिप्टीन हंडरी रुपेस costing पड़ेगा जैसे कि क्या है फिर्स्ट मॉड्यूल है अपलोग का टैली प्राइम का start-up क्या होता है तैली प्राइम डाउनलूड कैसे होता है उसको install कैसे करते है उसमें उसका launching क्या है education mode क्या होता है license क्या होता है यह सारह पे अपलोग को deeply अलग अलग videos में अप लोग को चुटा group company कैसे बनता है group company कैसे create होता है data entry कैसे होता है तो इस पर आपको module 2 में इस तरह से आपको बताया जागा और module 3 में क्या day to day transaction हम लोग कैसे टैली में book करते है पर change हो गया शेल हो गया contra है receipts है payment voucher है golden rules of accounts क्या होते है recording of journals in tally prime यह सब सारा चीज हम लोग आने वाले videos में discussion करेंगे bill wise detail क्या होता है bills receivable क्या होता है payable management ठीक है यहां पर हम लोग यह सारा चीज हम लोग आने वाले videos में एक एक करके discuss करेंगे जैसे टैली प्राइम में जो banking facilities है क्या है checkbook configuration है check printing है banking transactions है introduction to post data checks है मतलब इतना सारा हम लोग details हो है आने वाले videos में लोग discuss करेंगे तो आज अजु तो तली प्राइम का basic introduction था इस दिग्या था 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 था